कि हमार तपिक और मोमेंट और इनर्चिया क्या होता है यह सिंपल सा एक किसी भी मार्थ की प्रोपर्टी होता है जब सर्क्लर मोशन की बात कहते हैं तो क्या सकते हैं हम लोग कहां गया भाई तुम प्रोपर्टी ऑफ बॉडी ड्यूटी विच अपोज एनी चेंज इन इस स्टेट और उनिफॉर्म रोटेशन यदि रोटेशन को क्या करेगा उसी स्टेट पर रहना चाहेगा मतलब जिस स्थित्पी में है कोई भी बहादूर उसी स्थित्पी में रहना चाहता है यह प्रोप आपीट चाहल्म पढ़ें से एक चीज इनर्टीया बाइए इनर्टीया क्या होती थी कि सिंपल साथ इस्थ में रहेगा मोशन में तो मुट्र में रहे लेकिन इस सर्कूर्म सब्सानर पार रहे हैं रोटेशन करें इसमें क्या है रोटेशन करेंगा तो देखो यहां सबसे जो चीज है ओके वह क्या है जैसे लीनियर मोसं कीजिए जो रोल्स प्लेड करता है मास जैसे एक इक और टो रोटेशनल मोसन में प्लेडक्त क्यों करेगा मुमेंट और इनेक्ट्ट्रियम मतलब 4 force equals to m पिजा पर किसको यूज़ करेंगे आई और किसे लिखते थे अलफा से लिखते थे आएक्सलरेशन एक्सलरेशन का छूवार ने लिखते थे आई इन्टि अलफा लिख सकते हैं आई किसके जाओ रोल प्ले किया कि तरह तो जितने फॉर्मूले आएंगे आगे तो linear motion से हम लोग कि इसमें रोटेशनल मोसन करेंगे कहीं भी एंप लिखा हुआ रोटेशन में बात हो रही है तो एम ज़ा किसको यूज कर लेंगे आई को यूज कर लेंगे तो सेम रोल प्लेट किसमें करेगा रोटेशनल मोसन केस में आप जैसे यह बहादूर है यह सारे सारे मास का इक्वल डिस्टेंस पर है यह कंटिनुटी अपने को मेंटेन करके रखे हुए लेकिन इसमाले केस में यह क्यों रूख जा रहा है क्योंकि इसका इनर्शिया इसके लिए अलग है इसके लिए अलग है शक्यूल के मास है समझ नए भावनाव को तो स्पल शैख क्या सकते हैं अपने स्टेट को कन्तिन्यम कर क्यों के रखेंगा अब हैक हमारे पास मैं परफीं ओंडा थो कैसLuc निकलेगा स्क्राइब कि यह आए इन इनर्शिया इट इस प्रोड़क्ट आफ मात समझ लो आड़ा हम से ठीकर कहीं डिपनीशन ऐसा भी लिखा में लेगा इट इस प्रोड़क्ट आफ मास एडिस्टेंश बिट्विट मास एक्षिस आफ रोटेशन मतलब जैसे हमारा क्या है यह हमारा axis of rotation है और इससे R distance पर हमारा क्या है एक mass rotate कर रहा है rotation कर रहा है तो moment of inertia को और कैसे define करते है it is the product of mass and square of the distance between axis of rotation and mass इसको क्या लिख से I equal to M R square जैसे single point mass होता तो यदि multiple रहेगा तो simple सा सब को जोड के लिखेंगे I equals to M1 यहां क्या है अलग-अलग मांस जैसा रहेगा ठीक है अब यदि हमारे पास continuous distribution of mass रहेगा यहां क्या point mass थे यहां क्या एक body है यह क्या है पुड़ी body है इसमें से क्या करेंगे सबसे पहले एक छोटा सा मास निकाले और तो क्या करेंगे तो छोटा क्या हो जाएगा आइन कर जाएगा आइक पोस्तों क्या होगा अगर अगर आज को अगर रस लेते हैं कर सकते हैं जैसा condition वैसा apply करेंगे लिख सकते ने इसको डियाइक क्या होगा आई होगा अब इस जैस्थ हम क्या परें मोमेंट ऑफ इनर्शिया आई इस इक्वाल्स टू एम आर स्कॉर्ड यही पर है न तो एम कर क्या होता है आर मतलब डिस्टेंज मतलब किलोमेटर यह इसका क्या होगा यूनिट क्या हो गया केजी मीटर स्कॉर्ड अब डायमेंशन फर्मूला क्या लिखेंगे अब इसे कुछ पॉइंट को दिशान में रखेंगे पहला पॉइंट क्या है जो अभी जास्ट बोले थे मोमेंट ऑफ इनर्शिया प्ले दी सेम रोल इन डोटेशनल मोशन एज मास इन लीनियर मोशन जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया वही रोल प्ले करेगा केस में जो प्ले जो रोल प्ले करता कौन है मार्क किस केस में लीनियर मोशन केस में दूसरा मोमेंट ऑफ इनर्शिया बॉड़ी स्टीटेज एक टेंसर का मतलब जो ना ही एसकेलर हो और भी कोई टेंसर है जैसे हमारा टेंसर का मतलब क्या होता है जिसके पर डारेक्शन होगा ठीक है पलस मैंगनिटीड होगा लेकिन फिर भी यह हमारा क्या है बैक्टर नहीं है क्यों क्योंकि यह लॉकोअ लुड़को फालो नहीं करता है तो उसको क्या बोलते है लोग टेंसर बोलते हैं taliskan क्या है वैनेरिट है फिर भी यह क्या नहीं है नहीं क्या है सब्सक्रारी मोमेंट अफ इनेर्टिपेंट सब्सक्राइख ऑन किसकी अब मास ऐद्स बहुत कहां पर है ठीक है और कितना और किसके अपर ऑन नी पॉईटपी नप आख्शी सव रोटेशन अभी जास देखें ते ह तो यहां पर दिपेंड किया और दोनों आप्सी सब्रोटेशन और मास के बीच के डिस्टेंस के उपए करता है यहां भी रहता यहां भी रहता तो किस वे इसके डिस्ट्रीबिशन पर डिपेंड करता क्या फर्मूला बना था मोमेंटम पर डिपेंड नहीं करता है इसको अगले स्लाइट प्रूफ भी करेंगे इतना कैसे आता है और फिलाल के लिए इतना याद रखना है पक्का वाला एडियों सा गारेशन क्या होता है सिंपल सा इडिस्टेंस ऑफ पॉइंट कहां से प्रॉम एक्सिस ऑफ रोटेशन एक्सिस ऑफ रोटेशन कहां पे एट विच होल मास ऑफ दी बॉड़ी वेर कंसंट्रेटेड अब मास कहीं हुआ करता था याद है कभी तो पूरे बॉड़ी का मास कहीं पर तो कंसंट्रेटेड होता होगा तो उस पॉइंट से एक्सिस ऑफ रोटेशन तक के डिस्टेंस को क्या बोलते हैं उसका जीडियोस ऑफ गारेशन या क्या सकते हैं रूट बीने स्क्वाइशन ऑफ इस पर्चिवेंट पार्टिल कहां थे फ्रॉम एक्षिस ऑफ रोटेशन इस क्लिट लेडियोस ऑफ गारेशन ऑफ बोडी रूट मीन इसको निकालने आता है कैसे निकाल से मिन जोर दो सबको और टोटल से डिवाइट कर दो एसक्वायरूट ऑफ मीन सब लोड निकाल सकता है तो यूनिट क्या होगा जैदि यूनिट की बात करें तो यूनिट क्या होगा यूनिट इसका मीचर होगा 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 है होगा डामेंट सा यह लिखना चाहोगे तो है एम जीरो एल टी कि अब इस पर विए सोचना पड़े एक सेकंड का कोच्छर में गल्दी से पूश देख क्या होगा यूनिट तरह है अच्छा हिख दूंप और जूसर तरीके से दिफाइन कैसे किया जाता है कौलनिट और पॉड़ेट पॉड़ेंट अपडिवादेश अपडिफिशा रेगिए सब गायडिशं तीक है शिंपल्साद मॉमेंट आप फिनशिया आइक यपोस में क्या लिख सकते हैं मास और इक का इसको एक यह फर्मूला यार लखना है, सिंपल से यहां से एक वोस्त लिखते हैं, क्या लिखते हैं, आइवाई, रूट अंडन, लिखा जा सकता है, अब चलिए, हम लोग क्या करते हैं, कि अब यह की वैलू जो लोग पीशे लिखाये थे, उसको फ़ास है देख लेते हैं, अब आई का हम लोग जानते हैं, नम्मोरा लुट छास यह दी लहता है, निकालता है, आई-प्लोष तो क्या होता है? यादी नम्मोरा लुट पाटिकल के लिए बात करते हैं, तो क्या लिखे? हम लिखतें, यह M1 R1 का स्क्वाइड प्लस M2 R2 का स्क्वाइड प्लस डॉट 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 कहा तर? MN R N का स्क्वाइड लिखते हैं इतना? और कुछ लिखते? इतना लिखते हैं इतना आई की वैल्यू? अग इसको हम क्या किये? माल या इदिफ M1 इक्वाइड डॉट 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 सकते हैं अब चल्ट क्या कि इसको ऊपर निछे दोनों साथ से किसे मुटिप्लाइ कर दिये कि दिवाइद भाइद भाइद इसके तकने को तकली तो यह हमार का हो जाएगा अपने मां से प्रूफ करना तो प्रूफ करने के लिए लिए उतना आपने को डिटेल वे नहीं जाना वरना पहो तो दस दिन तक से प्रूफ है चालता रहेगा हम वह दिख करती है इतना फ्रेंकर देंकर देंकर यहां से आई लिखा जा सकता है और वह दौंब एन इंटाल मास करने मास की लिए तो टोटल मास के लिए क मास से मल्टिप्लाइ करना तो टोटल मास क्नीकलेगा उसका तो स्कॉर प्रूफ क्या लिख सकते है आइट इकुलस दो माई एन इंटुल क्या R, M k s2 तब? लिख सकते हैं लिख सकते हैं लिख सकते हैं I equals to R क्या होता है अब ज़स्ट परें I equals to F by M K s2 तो K equals to same हो जाएगा अब मातलब? Ohma M से आगाई अब माना M से आगाई K equals to क्या लिख सकते हैं R1 का स्कुआइद R2 का स्कुआइद R3 का स्कुआइद R और N का स्कुआइद divided by N लिख सकते हैं अभी ज़स्ट यहीं दिखा लिखा लिख ना पिछले वाले में तो k equals to क्या था? square root of तो यह समझ लिए आया? कुछ पॉइंट है, यह से related एडियोसों कारें सब किसके ओपर depend करता है यह depend करता है shape and size of the body ठीक है, दूसरा position and configuration of axis of rotation ठीक है, axis of rotation कहा है, तिसा distribution of mass किसके respect में axis of rotation के respect में और depend नहीं करता है किसके ऊपर mass of the body कैसे में depend करता है? क्योंकि radius of rotation के के पर्वूले में कहीं की mass है, क्या है? सिर्फ R है तो R क्या बताता है? distribution को R क्या बताता है? M1 कहा है, M2 कहा है, M3 कहा है लिकिए वो mass को पर depend निक करता है body का mass कुछ भी हो यह चार पॉइंट्स ध्यान में रखना है चलो यहां दो एक लाइफ रॉड है हमारे पास उसका लेफ क्या है ल दी यह ठीक है टू मासे एम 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 टू अटाइज तो इट्स तू इंड यहां पर एक मास लगा दिये कौन सा एम बन यहां एक मास लगा दिये एम टू पूशन यह कहारा नालोजी कोशन कर वही करते है पिर मोमेंट आप इनर्शिया आप दो सिस्टम एवाउट एन एक्सिस परपेंडिकुलर टू दी रॉड यह पासिं तू दी सेंटर अप मास अब हम को कहा पर जहां इसका से पास कर रहा हो नाम को यह पता है अब सेंटर अब मास क्या होता है को सेंटर अप मास के काले कि लिए किसी एक पॉइंट यहां से स्टार्ट करते हैं मालोग यह एक्सिस है जिसके वार्ट हमको rotation निकाला है यही नहींदा x center of mass होगा x center of mass हमको निकाला भूझए जिसके लीकश्क करेंगे इस पॉइंट्स हमको यह distance निकाला है यह निकाला है यह से 2 do not mask का distance निकालेंगे क्या होगा पहले वाले mask दिस्टेंश कितना इस point से 0 जहां पीए पॉइंट है वहीं पर M1 भी है M1 इंटू 0 पलस M2 कितने डिस्टेंस पे है L डिस्टेंस पे divided by M1 पलस M2 यह हमाना क्या हो गया M2 by M1 पलस M2 इंटू L यह हो गया हमाना क्या सीज यहां से यहां तका डिस्टेंस मतलब इसको चलो हमान लिए X1 तो हमारा X2 क्या होगा यह हमारे यहां से यहां तका डिस्टेंस X1 तो हमारे डिस्टेंस X2 होगा X2 इंटू क्या लिख सकते है X1 पलस X2 2 is equal to L, so x2 is equal to kitna? L minus x1 होएगा, अब हम निकाल ये क्या चीज़? x2, x2 is equal to L minus kitna? L minus M2 divided by M1 plus M2 into L, इसको solve करेंगे क्या आएगा, M1 by M1 plus M2 into L, होगा, अब हमको क्या निकालने के लिए पोद रहा है, moment of inertia कहां से, इस वाले axis से, center of mass से, center of mass से दोनों का distance उनको पता चल गया, एका distance कितना? x1, दूसरे का distance x2, तो moment of inertia क्या होता है, I equals to कितना? M1, x1 का square, plus M2, x2 का square, x1, x2 लेके चल दा है, अब हमको x1 की value पता है, x2 की value पता है, M1 पता है, M2 पता तो I निकाल सकते हैं, क्या हमारा? I equals to, क्या जानते हम दो? M1, x1 का square, plus M2, x2 का square, M1 का M1 है, x1 कितना है अब हमारा? M2 by M1 plus M2 into L, square, plus M2, M1 divided by M1 plus M2 into L, क्या है, M1 square, कितना? अब इसको solve करेंगे, तो हमारा कितना आजाएगा? M1, M2, M1, M2 divided by M1 plus M2 into L square, अब जिसका?